Hello guys, welcome to Quant Study. आज हम नंबर सीरीज़ का पार्ट थ्री करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। हम आपको डेली वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं JK Bank exam के लिए। सो गाइस, जो दो पार्ट हैं पहले उसमें मैंने नंबर सीरीज़ के बेसिक्स के बारे में बताया है और नंबर सीरीज़ के बेसिक क्वेश्चन करवाए हैं। तो इस पार्ट में थोड़े से उससे ज़्यादा मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन होंगे। तो अगर आपने वो पार्ट नहीं देखे, उन पार्ट्स को देखिए, फिर इस उससे आपको ये वाला लेक्चर ज़्यादा समझ आएगा। तो इस लेक्चर में दस क्वेश्चंस होंगे, तो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन है twenty two forty two sixty four eighty eight question mark. तो गाइस, सबसे हमारी जो अप्रोच है बेसिक, उसमें क्या करना है, हमको डिफरेंस फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे डिफरेंस फाइंड आउट करते हैं ट्वेंटी, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी फोर और उसके बाद ब्लैंक। ये ब्लैंक किसका डिफरेंस है, सिक्सटी फोर और एटी एट का। तो जब यहाँ पे देखिए, अगर आगे वाला डिफरेंस निकालेंगे टू टू, तो आगे भी क्या आना चाहिए टू। तो अगर आपको यहीं ऊपर वाली ये यहाँ पे पता लग रहा है, यहाँ पे देखिए दो दो का डिफरेंस आ रहा है यहाँ पे ट्वेंटी, ट्वेंटी टू, ट्वेंटी फोर और उसके बाद नेक्स्ट क्या आना चाहिए ट्वेंटी सिक्स। तो हमारा जो ये ट्वेंटी सिक्स है ये किसका डिफरेंस है, एटी एट और क्वेश्चन मार्क का। तो ये जो नेक्स्ट वाली टर्म क्या आएगी एटी एट के बाद, एटी एट प्लस ट्वेंटी सिक्स, तो वो कितना आएगा वन वन फोर। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना हुआ, नेक्स्ट वाली टर्म आई वन वन फोर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं अब। नेक्स्ट क्वेश्चन है seven fourteen thirty fifty six ninety three question mark. तो वही अप्रोच के साथ हम जाएंगे, डिफरेंस अप्रोच के साथ। सेवन सिक्सटीन ट्वेंटी सिक्स थर्टी सेवन और ब्लैंक। ब्लैंक किसका डिफरेंस है नाइन्टी थ्री और ये जो क्वेश्चन मार्क है। एक और स्टेप करेंगे नाइन टेन इलेवन, तो इसके मतलब ये पैटर्न फॉलो कर रहे हैं, आप देख सकते हैं सेकेंड डिफरेंस में नाइन टेन इलेवन। तो अगले वाला डिफरेंस क्या होना चाहिए ट्वेल्व। तो ये ट्वेल्व किसके बीच में डिफरेंस है थर्टी सेवन और ये ब्लैंक के बीच, और थर्टी सेवन और ट्वेल्व कितना होगा यहाँ पे फोर्टी नाइन। तो फोर्टी नाइन किसका डिफरेंस है नाइन्टी थ्री और फोर्टी नाइन का। तो हमारी नाइन्टी थ्री के बाद नेक्स्ट टर्म क्या आएगी नाइन्टी थ्री प्लस फोर्टी नाइन वन फोर्टी टू। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Eleven twenty four forty four seventy one zero one. तो डिफरेंस अप्रोच के साथ जाएंगे थर्टीन ट्वेंटी, ट्वेंटी सिक्स और थर्टी वन ब्लैंक। उसके बाद सेवन सिक्स फाइव। तो पहले तो ऊपर यहाँ पे ये तो इंक्रीज जा रहा है, यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है, तो इसका मतलब, और ये हमें सेकंड डिफरेंस में पैटर्न भी मिल रहा है एक, तो कौन सा पैटर्न मिल रहा है, सेवन सिक्स फाइव। तो नेक्स्ट क्या होना चाहिए, फोर। तो इसका मतलब ये फोर किसका डिफरेंस है, थर्टी वन और इस ब्लैंक का। तो थर्टी वन के बाद क्या आएगा, thirty one plus four thirty five, और थर्टी फाइव किसका डिफरेंस होगा, वन ज़ीरो वन और क्वेश्चन मार्क का। तो जब वन ज़ीरो वन और क्वेश्चन मार्क का डिफरेंस थर्टी फाइव आया तो हमारी नेक्स्ट वाली टर्म क्या बनेगी, one zero one plus thirty five is equal to one thirty six. तो इस क्वेश्चन का क्या आंसर हुआ, वन थर्टी सिक्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, six three three six twenty four one ninety two question mark. तो देखिए जब भी हमारे पास सेकंड टर्म जो है वो फर्स्ट टर्म के हाफ के अराउंड होगी या फिर उससे छोटी है, ध्यान से सुनिए, सेकंड टर्म जैसे यहाँ पे दिया हुआ है सिक्स थ्री थ्री सिक्स, तो जब भी सेकंड टर्म फर्स्ट टर्म के हाफ के अराउंड होगी तो ये हाफ है इसका, तब हमें कौन सी अप्रोच लगानी है, हमेशा मल्टीप्लिकेशन की अप्रोच पे आप जाइए। वहाँ पे मल्टीप्लिकेशन की अप्रोच वहाँ पे सबसे ज़्यादा यूज़फुल होगी। देखिए कैसे, देखिए यहाँ पे अब मुझे कैसे फाइंड आउट करना है, यहाँ पे मुझे पता लगा कि सिक्स और थ्री इसका हाफ है तो मल्टीप्लिकेशन अप्रोच। तो यहाँ पे मुझे दो तीन चीज़ें दिखेंगी, थ्री इंटू टू सिक्स बन रहा है, six into four twenty four, और उससे पहले थ्री इंटू वन थ्री बन रहा है, और वन टू फोर और ट्वेंटी फोर और वन नाइन्टी टू कैसे बनेगा, into eight, twenty four into eight one ninety two. तो देखिए कैसा पैटर्न फॉलो हो रहा है, पहले वन से मल्टीप्लाई हुआ, फिर टू से हुआ, फिर फोर से हुआ, फिर एट से। इसका मतलब डबल हो रहा है, वन का डबल टू, टू का डबल फोर, फोर का डबल एट। तो वन किसका डबल होगा, पॉइंट फाइव का। तो जब मैंने सिक्स को पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई किया, क्या वो थ्री आ रहा है? बिल्कुल ठीक, वो थ्री आ रहा है। तो इसका मतलब ये जो अप्रोच थी वो बिल्कुल ठीक है, यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन का यूज़ होगा। Point five into one into two into four into eight, next term क्या होगी, इंटू सिक्सटीन। तो जब मैंने वन नाइन्टी टू को सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करूँगा तो क्या आंसर आएगा, थ्री ज़ीरो सेवन टू। तो वैसे थोड़ी सी लेंदी कैलकुलेशन है, बट आपको ऐसा क्वेश्चन मिलेगा एग्जाम में जब थोड़ी सी लेंदी कैलकुलेशन आएगी, बट इसमें कोई हमें अजीब सी सीरीज़ नहीं मिली, नॉर्मल सीरीज़ थी मल्टीप्लिकेशन की। तो आपने डायरेक्ट, अगर आपको ये ट्रिक पता थी तो आप डायरेक्ट फाइंड आउट कर सकते हो without going into the difference approach.
तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, two four twelve forty eight, two forty one four four zero. तो देखिए इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, डिफरेंस अप्रोच के साथ जाएंगे तो क्या आएगा, two eight thirty six one ninety two. तो देखिए यहाँ पे सिक्स ट्वेंटी एट, तो ये वाला जो है ट्वेल्व हंड्रेड आएगा, ट्वेंटी एट, उसके बाद ये आया वन फिफ्टी सिक्स। तो देखिए कितने बड़े डिफरेंस आ रहे हैं, तो ये आपको काफ़ी लेंदी पड़ेगा। तो इससे क्वेश्चन बहुत टाइम वेस्ट होगा क्वेश्चन करने में। तो अब हमें क्या करना है यहाँ पे इस क्वेश्चन में, जब भी आप क्वेश्चन देखें तो उसको थोड़ा सा ऑब्जर्व करें कि टू और फोर है, तो इसका मतलब टू का डबल हुआ, टू इंटू टू फोर बना, फोर इंटू थ्री ट्वेल्व बना, twelve into four forty eight बना। तो ये मेरा एक पैटर्न फॉलो कर रहा है, multiply by two, multiply by three, multiply by four. और उसके बाद अगर मैं इसको फाइव के साथ मल्टीप्लाई करता हूँ तो बिल्कुल टू फोर्टी बनेगा, forty eight into five two forty बन रहा है। उसके बाद मैं टू फोर्टी को जब सिक्स के साथ बनू करूँगा तो वो बिल्कुल वन फोर फोर जीरो बन रहा है। तो इसके बाद इसका मतलब मेरा जो पैटर्न फॉलो हो रहा है वो कैसा हो रहा है, multiply by two three four five six, तो नेचुरल नंबर से मल्टीप्लाई हो रहा है एक एक इंक्रीज करके। तो इसका मतलब नेक्स्ट टर्म क्या आनी चाहिए, one four four zero into seven. तो one four four zero into seven, तो ये क्या बनी, वन डबल ज़ीरो एट ज़ीरो। तो ये भी थोड़ी सी लेंदी कैलकुलेशन है, बट आपको मैंने बताया है कि अगर आपकी नंबर सीरीज़ में कैलकुलेशन अच्छी होगी तो आप नंबर सीरीज़ के क्वेश्चन को ईजिली सॉल्व कर पाओगे। इन क्वेश्चन में जहाँ पे थोड़ी सी कैलकुलेशन यूज़ होती है, तो ये जिसकी बच्चे की कैलकुलेशन अच्छी होगी वो इसको जल्दी सॉल्व कर लेगा। तो आपको उस पर ध्यान देना पड़ेगा, रोज़ प्रैक्टिस कीजिए कैलकुलेशन की, माइंड में कैलकुलेशन कीजिए, तो उससे काफ़ी हेल्प मिलेगी आपको। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, two five eleven twenty three forty seven ninety five. तो डिफरेंस निकालते हैं, three six twelve twenty four forty eight. अगर आपको यहाँ पे कोई डिफिकल्टी है, नेक्स्ट डिफरेंस निकालिए, three six twelve twenty four, तो यहाँ पे भी वही डिफरेंस आया। तो हम क्या करेंगे, फर्स्ट स्टेप पे भी यहाँ पे रुक सकते थे हम। फर्स्ट स्टेप में हमें विजिबल हो रहा था कि जो थ्री सिक्स ट्वेल्व कितना आया, फोर्टी एट, तो ये क्या हो रहा है, डबल हो रहा है, थ्री का डबल टू सिक्स, सिक्स का डबल ट्वेल्व, ट्वेल्व का डबल ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर का डबल फोर्टी एट। तो इसका मतलब नेक्स्ट डिफरेंस क्या आएगा, फोर्टी एट का डबल नाइन्टी सिक्स। तो ये जो नाइन्टी सिक्स है, ये जो नाइन्टी सिक्स है, ये किसका डिफरेंस होगा, नाइन्टी फाइव ये क्वेश्चन मार्क का। तो हमारे पास नेक्स्ट टर्म क्या आएगी, नाइन्टी फाइव प्लस नाइन्टी सिक्स, तो ये कितना आया, वन नाइन्टी वन। तो इस क्वेश्चन का आंसर हुआ वन नाइन्टी वन। बट अगर आपकी कैलकुलेशन अच्छी है, आपको थोड़ा सा मल्टीप्लिकेशन पे आपका अप्रोच, मल्टीप्लिकेशन की अप्रोच अच्छी है, तो आप उसको उस मेथड से भी कर सकते हैं। वो कैसे, देखिए two five eleven twenty three forty seven ninety five, तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये डबल के अराउंड है, ट्वेंटी थ्री का डबल फोर्टी सेवन, इलेवन का डबल अराउंड है उसके, मतलब डबल नहीं उसके अराउंड है। तो जैसे मैं टू और फाइव को बना रहा हूँ तो two into two four plus one कितना हुआ five, eleven into two twenty two plus one कितना हुआ ट्वेंटी थ्री। तो जब मैं नेक्स्ट स्टेप में करूँगा तो नेक्स्ट में भी यही अप्रोच आ रही है, twenty three into two plus one forty seven, forty seven into two plus one ninety five. तो यहाँ पे क्या पैटर्न फॉलो कर रहा है, इंटू टू प्लस वन, क्योंकि इंटू टू तो आपको दिख रहा है यहाँ पे कि सबके डबल के अराउंड है। तो जब सबके डबल के अराउंड है तो उसमें सब में क्या एडिशन हो रहा है, प्लस वन। तो जब मैं नाइन्टी फाइव को करूँगा यहाँ पे नाइन्टी फाइव, तो क्या बना ninety five into two plus one, one ninety one. तो गाइस इस क्वेश्चन में जब आप डिफरेंस अप्रोच निकाल रहे थे तो आपको एक उसको ऐड करना पड़ रहा था, तो बट जब आप मल्टीप्लिकेशन करेंगे, मल्टीप्लिकेशन में आपको सिर्फ ये फाइंड आउट करना है कि कौन से नंबर्स के साथ ये मल्टीप्लाई हो रहा है और किसके साथ एडिशन हो रहा है, तो आपका वो एक ही स्टेप में आंसर आ जाएगा विदाउट एनी एडिशन के साथ आप डायरेक्ट इसको निकाल लोगे। तो इसके लिए आपकी कैलकुलेशन अच्छी होनी चाहिए, मल्टीप्लिकेशन पे आपकी कमांड होनी चाहिए। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं आप, one two two five three ten four. तो देखिए गाइज इस क्वेश्चन में क्या होगा कि ये क्वेश्चन आप अगर आप डिफरेंस निकालेंगे तो क्या डिफरेंस आएगा, one zero three minus two plus seven और माइनस सिक्स। तो इससे आपको क्या मिला, इस क्वेश्चन से, इस डिफरेंस से आपको कोई भी अप-, ये कोई भी आप आगे स्टेप नहीं ले पाएंगे क्योंकि ये अजीब सा डिफरेंस है। तो अगर आप स्क्वायर्स करेंगे, स्क्वायर्स भी नहीं है किसी के, ना क्यूब्स हैं किसी के। तो जब भी आपको ध्यान रखना है, जब भी कोई लंबी सीरीज़ दी हो तो वहाँ पे आपको एक बार ही देखना है कि वो अल्टरनेटिंग सीक्वेंस तो फॉलो नहीं कर रहा है। तो जहाँ पे देखिए अल्टरनेटिंग में वन और टू, टू और थ्री, थ्री और फोर, तो क्या सीरीज़ बनी है एक हमारी वन टू थ्री फोर। दूसरी सीरीज़ क्या बन रही है, टू फाइव और ten, two five two five ten और ये क्वेश्चन मार्क। तो जब मैं इसका डिफरेंस फाइंड आउट कर रहा हूँ तो थ्री फाइव, तो इसका मतलब नेक्स्ट हमारा क्या आना चाहिए, थ्री फाइव, यहाँ पे डिफरेंस आना चाहिए सेवन। जब सेवन डिफरेंस आएगा तो टेन और सेवन कितना होगा, सेवनटीन। तो हमारी जो नेक्स्ट टर्म आएगी वो कितनी आएगी, सेवनटीन। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना होगा, टेन प्लस सेवन सेवनटीन। हमें जो सेकंड सीरीज थी जो टू से स्टार्ट हो रही है, टू फाइव टेन, ये आंसर देगा हमें, ना कि वन टू थ्री फोर वाली। बट आपको ये फाइंड आउट करना पड़ेगा ये अल्टरनेटिंग सीक्वेंस फॉलो कर रहा है या नहीं। तो अल्टरनेटिंग सीक्वेंस में क्या होगा, वो सीरीज़ लंबी होगी काफ़ी अल्टरनेटिंग वाली, तो उसमें आपको वो देखना पड़ेगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं।
Twenty three forty six ninety two question mark three sixty eight. तो इस क्वेश्चन में भी आपको डिफरेंस फाइंड आउट करना है पहले twenty three forty six, but difference से हमें कुछ नहीं मिला यहाँ पे, क्योंकि दो ही डिफरेंस है। जब भी दो ही डिफरेंस आए इनिशियल स्टेप पे तो आपको वो मेथड कम से कम यूज़ करना है, क्योंकि वो ज़रूरी नहीं है, क्योंकि फोर्टी सिक्स के बाद क्या पता यहाँ पे सिक्सटी नाइन आ जाए, जो ट्वेंटी थ्री ऐड करके आए, क्या पता यहाँ पे नाइन्टी टू भी आ सकता है, क्योंकि इसका डबल हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे तो डबल हो रहा है ना, तो कभी एडिशन फॉलो हो सकता है, तो कभी सब्ट्रैक्शन फॉलो हो सकता है, कभी मल्टीप्लिकेशन हो सकता है दो चीज़ में। तो जब भी दो बारी दो टर्म्स मिले आपको फर्स्ट स्टेप में डिफरेंस से, तो आपको उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। तो इस क्वेश्चन में हम क्या करेंगे, यहाँ पे देखिए twenty three forty six ninety two, तो आपको थोड़ा सा आइडिया लगाना है यहाँ पे वही मल्टीप्लिकेशन के साथ कि ये डबल है इसका, twenty three into two forty six, forty six into two ninety two. But अभी हम श्योर नहीं हो सकते हैं क्योंकि सिर्फ दो ही स्टेप मिले हमें। तो जब मैं नेक्स्ट स्टेप करूँगा तो नाइन्टी टू, जब मैंने नाइन्टी टू इंटू टू किया तो वो मेरा क्या आएगा, वन एट्टी फोर। तो वन एट्टी फोर ठीक है या नहीं उसको मैं चेक कर सकता हूँ, क्योंकि वन एट्टी फोर के बाद टर्म क्या कौन सी है, थ्री सिक्सटी एट। तो वन एट्टी फोर को जब मैंने टू के साथ मल्टीप्लाई किया तो वो आता है थ्री सिक्सटी एट। तो जो मेरी अप्रोच थी इंटू टू वाली वो बिल्कुल ठीक है। तो इसमें क्या होगा, मल्टीप्लाइड बाय टू हो रहा है तो डबल हो रहा है, तो इसका आंसर क्या बनेगा, वन एट्टी फोर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, eight eight twelve twenty four question mark. तो इसमें भी अगर आप डिफरेंस लगाएंगे ज़ीरो फोर और ट्वेल्व और उसके बाद ब्लैंक, तो जब मैंने नेक्स्ट स्टेप किया फोर एट, देखिए यहाँ पे भी हम कोई आइडिया नहीं लगा सकते कि फोर एट के बाद क्या आ सकता है, क्योंकि देखिए फोर एट यहाँ पे फोर आया था एंड में एट आया था। नेक्स्ट टर्म या तो ट्वेल्व भी हो सकती है या सिक्सटीन भी हो सकती है। ट्वेल्व इसलिए होगी क्योंकि फोर ऐड हो जाएगा उसके साथ, सिक्सटीन इसलिए हो सकती है अगर ये डबल फॉलो करेगा तो हमारी यहाँ पे डिफरेंस अप्रोच नहीं लगेगी, तो हमें कोई और अप्रोच लगानी पड़ेगी। तो दूसरी अप्रोच क्या हो सकती है हमारे पास अभी तक, मल्टीप्लिकेशन की हमने यूज़ किया, स्क्वायर्स क्यूब किसी के भी नहीं है ये। तो यहाँ पे देखिए कैसे आइडिया लगाना आपको, ट्वेल्व इंटू टू ट्वेंटी फोर और eight into eight, eight into one क्या बन रहा है, एट बन रहा है, और इंटू टू, तो इसका मतलब बीच में क्या आना चाहिए, इंटू वन हो रहा है और इंटू टू हो रहा है, तो इसका मतलब बीच में एक ही टर्म बच सकती है वन पॉइंट फाइव, तभी तो ये पैटर्न फॉलो करेगा ना। अगर मैं वन के साथ कर रहा हूँ लास्ट में टू आ रहा है तो बीच में क्या आना चाहिए वन पॉइंट फाइव उनका मिडल, इसके बाद वाले बाद में क्या आएगा टू पॉइंट फाइव। तो जब मैंने ट्वेंटी फोर को टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई किया, ट्वेंटी फोर इंटू टू पॉइंट फाइव के साथ किया, तो वो क्या बनता है सिक्सटी। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा सिक्सटी। तो आप डिफरेंस अप्रोच जब भी दो डिफरेंस आए तो वहाँ से आपको एजम्पशन नहीं करनी है, क्योंकि दो डिफरेंस क्वेश्चन को गलत भी कर सकते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, Four two four two zero eight hundred forty six question mark. तो वही डिफरेंस अप्रोच के साथ two one six one zero eight fifty four और ब्लैंक। ब्लैंक किसका डिफरेंस है? फोर्टी सिक्स और क्वेश्चन मार्क का। तो आप यहाँ पे देखिए कि फिफ्टी फोर का डबल होगा one zero eight, one zero eight का डबल टू वन सिक्स। तो इसका मतलब ये डबल हो रहा है, तो इसका मतलब फिफ्टी फोर किसका डबल होगा? ट्वेंटी सेवन। और एक और चीज़, ये सीरीज़, ये जो डिफरेंस है ये डिक्रीजिंग में है, तो ये सीरीज़ डिक्रीजिंग में थी, तो ये डिफरेंस कैसे है? नेगेटिव आ रहा है। तो यहाँ पे two one six, one zero eight, fifty four, twenty seven, और इसका मतलब फोर्टी सिक्स में से यहाँ पे क्या सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा हमें आंसर लाने के लिए? फोर्टी सिक्स माइनस ट्वेंटी सेवन कितना आएगा? नाइनटीन। तो इस क्वेश्चन का आंसर कितना हुआ? नाइनटीन। क्योंकि जब यहाँ पे नाइनटीन रखेंगे तो यहाँ पे डिफरेंस आएगा ट्वेंटी सेवन, फिर फिफ्टी फोर, फिर वन ज़ीरो एट और फिर टू वन सिक्स। तो हमारी अप्रोच बिल्कुल ठीक होगी। तो गाइज़ आज के लेक्चर में बस इतना ही। आपको जो भी क्वेरीज होंगी इस लेक्चर्स के रिगार्डिंग आप हमसे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। Thank you.